अब जो है नितिश कुमार की पार्टी जेडियू में उन्हें सामिल कर लिया गया है दोस्तों सबसे बड़ी खबर आ रही है कि दोस्तों जो बिधान सबा चुनाओ जो जो जारखन में होने वाला नितिश कुमार के पार्टी भी इस बार पुसिस कर रहे हैं कि जबदस सीट पर चुनाओ लड़ा जाए अगर वहां बीजेपी गरबंदन के साथ मिलकर चुनाओ लड़ती है तो इससे सरीव राय करहने से जादे फायदा जो है वहां पर मिल सकता है मैं बता दो जोसो कई बार के मंत्री रह चुके हैं सरीव राय बीजेपी में थे बीजेपी में बाद में कुछ कारण से जो है बीजेपी को छोर कर जो है उन्हें निर्दलिय जो बिधाय की चुनाओ लड़ा और निर्दलिय चु लावर नेता काफी पुराना नेता है उनकी अपनी एरिया में पहुँच है तीस पर चूनाओं लड़ते के लिए है वह इस बार जो लग रहा है कि बीजेपी के साथ मिल कर जो है लगता है चुनाओं वहाँ पर लड़ेगी दोस्तों बाकि दोस्तों क्या माना जो कमेंट करें बादे बीडियों से लाइक किजिए सब्सक्राइब